कुछ लोग बॉने क्यों रह जाते हैं आपने अपनी लाइफ में बहुत सारे लोगो को देखा होगा और आपने ऐसे भी लोगो को देखा होगा जो हाइट में यूजवळी नौर्मार लोगो से कम होते हैं इसका मतलब है कि वो बॉने रह गया है और उनकी height नहीं बढ़ी है लेकिन क्या आपने सोचा है कि कुछ लोग बॉने क्यों रह जाते हैं तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कुछ लोग बॉने क्यों रह जाते हैं और कुछ लोग बहुत लंबे भी क्यों हो जाते हैं So let's begin हमारी height बढ़ने या ना बढ़ने के कई सारे factor होते हैं या ये बोले तो हमारी height बढ़ना या ना बढ़ना कई सारी चीजों पर डिपेंड़ होता है नॉर्मल बात करें तो हमारी height हमारे genes पर डिपेंड़न होती है इक्जाम्पल जिनके mumheepak ki height usually लंबी होती है वो बच्चे लंबे होते हैं इसके अलावा हमारी height बढ़ने या ना बढ़ने का एक और reason होता है जिसका नाम है pituitary gland Sorry अगर मैंने अच्छे से spell नहीं किया हो तो हमारी height टाब बढ़ते है जब pituitary gland से हमारे growth hormones निकलते हैं तब हमारी height बढ़ती है कुछ लोग बहुत लंबे इसलिए हो जाते हैं क्योंकि उनकी gland से बहुत सारे height hormones निकल जाते हैं इसलिए वो लोग बहुत लंबे हो जाते हैं और कुछ लोग बहुत बहुत लंबे इसलिए रह जाते हैं क्योंकि उनकी pituitary gland से वो height hormones निकल ही नहीं पाते हैं या बहुत कम मात्रा में निकलते हैं तो इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि कुछ लोग बहुत लंबे क्यों हो जाते हैं और कुछ लोग बहुने क्यों रह जाते हैं वीडियो पसंद आए तो लाइक करें वीडियो पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करें और ऐसी और इंफर्मेटिव वीडियो के सब्सक्राइब कीजिए जो लोजिकल टॉक